हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। और बच्चे लोग, जैसे आप सीयूईटी की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, NDA की तैयारी कर रहे हैं, NEET या JEE की तैयारी कर रहे हैं, और आज मैं इतना बेसिक और इतना सिंपल क्वेश्चन लेकर आया हूं कि कुछ बच्चे तो कहते हैं सर इतने सिंपल क्वेश्चन आप मत दो, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे ही क्वेश्चन नहीं कर पा रहे हैं। तो आज मैं आपको देखूंगा, आप ट्वेल्थ क्लास में आ चुके हो, इलेवेंथ क्लास में कितने अच्छे तरीके से पढ़े हो, आप इसमें से कितना सही कर पा रहे हो। 18 से 20 क्वेश्चन आपको यहां पर प्रोवाइड कर रहा हूं। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट। आज का फास्ट रिवीजन रहेगा और आपको समय दूंगा थोड़ा सा कि आप इनमें से सही आंसर बताएंगे। जैसे आप पहला क्वेश्चन पढ़ ही लिए होंगे, निम्न में से कौन सी उपधातु है, मतलब जिसमें धातु और धातु दोनों के कुछ गुण पाए जाते हैं। आपका लेड है, आपका जिंक है, आपका एचएस है, है ना, और फिर बच्चों ये आपका आर्सेनिक है, एचएस नहीं है, एएस है, है ना, आर्सेनिक है। इनमें से कोई नहीं, बताना है कौन सा भैया उपधातु है। तो इसका राइट आंसर है प्यारे बच्चों क्या, आर्सेनिक उपधातु है। ठीक है, छह उपधातु हैं, उनमें से एक आर्सेनिक यहां पर ऑप्शन में है। निम्न में से तत्वों का कौन सा जोड़ा आवर्त सारणी के एक ही आवर्त की बात कर रहा, आवर्त की बात कर रहा है, वर्ग की नहीं। वर्ग में जैसे मान लीजिए यहां पर देके रखा है क्लोरीन फ्लोरीन, ये आप क्लोरीन और ब्रोमीन एक ही वर्ग के हैं लेकिन आवर्त के नहीं है, ध्यान रखिएगा। तो इनमें से सोडियम कैल्शियम है ना, सोडियम क्लोरीन, कैल्शियम क्लोरीन और क्लोरीन यहां पर ब्रोमीन, ये आपको बताना है कौन सा भैया जोड़ा जो है एक ही आवर्त का है। जैसे आपका क्लोरीन, इनमें देखिए मैक्सिमम में क्लोरीन दिख रहा है तो क्लोरीन वाला ही होगा। क्लोरीन किस नंबर का है, जैसे मैं सोडियम कहूं तो यदि आप पहला का, हाइड्रोजन होता है, फिर लिथियम होता है, सोडियम तीसरे का है। इसी प्रकार दूसरे नंबर का फ्लोरीन, तीसरे नंबर का क्लोरीन। तो option number B is the correct answer. Question बनाता है आवर्त सारणी से ही, लेकिन बच्चा लोग आप समझ नहीं पाते हैं आवर्त सारणी का कितना खेल होता है। रसायन शास्त्र के पिता कौन कहलाते हैं, इस क्वेश्चन को यदि कोई ना बताए ना तो बिल्कुल वो तो मैं समझूंगा कुछ पढ़ा ही नहीं है और कुछ नहीं बोल सकता हूं, क्योंकि सबका एक रिस्पेक्ट होता है। फैराडे, प्रिस्टले, रदरफोर्ड, लेवोजियर, बताओ जरा, बताओ बच्चे लोग इसमें से राइट आंसर कौन सा भैया जिसे हम रसायन शास्त्र का पिता कह सकते हैं। ये ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट आंसर होगा। ठीक, लेवोजियर। परमाणु क्रमांक 10, 18, 36, 54, 86 वाले तत्व हैं, कौन से तत्व हैं? हल्की धातुएं, हैलोजन्स, अक्रिय गैस, ठीक है, दुर्लभ मृदा तत्व। बताओ जरा, ये 10 से 18वें समूह का तत्व है, 18 है देख सकते हो, लास्ट के अष्टक पूर्ण रूप से भरे हुए हैं, यानी अंतिम में जो कोष है उसमें पूर्ण इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं। तो कौन सा ऐसा भैया नाम होगा जो 18वें समूह को हम कहते हैं, वो है अक्रिय गैस, निष्क्रिय गैस, शून्य समूह। ठीक है, तो option number B is the correct answer. निम्नलिखित में से सबसे भारी परमाणु है, चार में से सबसे भारी बताओ।
यूरेनियम का, रेडियम का, लेड का, पारे का है। बताओ किसका सही होगा निम्नलिखित में से भारी परमाणु? क्वेश्चन नंबर फाइव का आपका राइट आंसर। अब आप लोग इतने में तो लगा ही लिए होंगे यार, तो आपका यूरेनियम है। क्या यूरेनियम है? आवर्त सारणी में दाईं ओर क्या है, दाहिनी ओर क्या स्थित है, बताओ जरा। आवर्त सारणी को हम चार भागों में बांटते हैं, एक दाईं ओर, एक बाईं ओर, मध्य भाग और एक नीचे हमने एफ ब्लॉक को व्यवस्थित कर दिया। तो यदि हम बात करें दाहिनी ओर की बात करें तो चार ऑप्शन है, धातु, अधातु, उपधातु, संक्रमण तत्व। तो जो संक्रमण तत्व है वो मध्य भाग में, डी ब्लॉक में, उपधातु जो है वो पी ब्लॉक के बीच में है, आपके छह उपधातु हैं, अधातुएं सीधे आपके दाएं ओर है, है ना, और जो धातु है वो बाएं ओर है। तो ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर सी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखो, आवर्त सारणी के विकास में सबसे अधिक सक्रिय भाग लेने वाले वैज्ञानिक कौन थे? मेंडलीफ थे, डाल्टन थे, एवोगैड्रो, कैवेंडिश। किसका योगदान सबसे बेहतरीन था? पहले मेंडलीफ का आवर्त सारणी का नियम आया, इसके बाद पहले तो मान लीजिए एवोगैड्रो, डाल्टन, कैवेंडिश से तो किसी तरीके से आवर्त सारणी के बारे में पहले कुछ बताया ही नहीं, है ना। पहले डोबेराइनर का त्रिक सिद्धांत, न्यूलैंड का अष्टक नियम, फिर मेंडलीफ का आया, फिर मोस्ले का आया। तो भैया मेंडलीफ इनमें से बेहतरीन योगदान दिए, जिसका रूपरेखा फिर मोस्ले ने थोड़ा सा परमाणु क्रमांक के आधार पर व्यवस्थित कर दिया। परमाणु क्रमांक छह वाले तत्व, छह का तत्व मतलब कार्बन, आवर्त सारणी में स्थान रखता है। फोर्थ समूह, फोर्थ आवर्त है आपका, सिक्स समूह और थर्ड समूह। इसका थोड़ा सा डाउट हो सकता है, कुछ बच्चे इस पे कहेंगे चौदहवें समूह का है, हाँ सही बात है चौदहवें समूह का है, लेकिन चौदहवां समूह में प्यारे बच्चों यहाँ पर कुछ है नहीं। अच्छा कार्बन की बात करो तो वन एस टू है ना, one S two, two S two और टू पी टू। बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन है, कितने इलेक्ट्रॉन? चार इलेक्ट्रॉन, इसलिए चौथा समूह यहाँ पर डिनोट करेंगे, ये आपका एनसीईआरटी मानता है। ओके चलिए आगे देखो जरा, आवर्त सारणी के फ्लोरीन समूह में ऊपर से नीचे की ओर चलने पर क्या बढ़ेगी? सक्रियता बढ़ेगी, विद्युत ऋणात्मकता बढ़ेगी, आयनिक त्रिज्या बढ़ेगी, आयनन विभव बढ़ेगा। चाहे आप आवर्त सारणी सत्रहवें समूह में फ्लोरीन से नीचे लें, चाहे आप पहले समूह की बात करो, चाहे दूसरे समूह की बात करो, चाहे तीसरे समूह की बात करो, किसी भी समूह में जब ऊपर से नीचे चलते हैं तो कोषों की संख्या में वृद्धि होती है। जैसे दो कोष हो गए, फिर तीन कोष हो गया, फिर कितने कोष हो गए, चार कोष हो गया, फिर आपका पांच कोष हो गया, है ना। ऐसे तो ऊपर से नीचे चलने पर त्रिज्या बढ़ती है। क्या बढ़ती है? त्रिज्या बढ़ती है बच्चा लोग, त्रिज्या बढ़ती है, इसलिए आणविक त्रिज्या में वृद्धि होगी। क्वेश्चन नंबर टेन है, आवर्त सारणी में किस आवर्त में बाएं से दाहिनी ओर, है ना, बढ़ने पर धात्विक गुण बढ़ता है?
आवर्त सारणी में किसी आवर्त में, किसी आवर्त में लिखा है, बाएं से दाएं ओर बढ़ने पर धात्विक गुण क्या होता है, बढ़ता है कि घटता है, ये बताना है। धात्विक गुण, अच्छा एक चीज तो मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा इसको आप चार ऑप्शन देख लो, बढ़ेगा, घटेगा, स्थिर रहेगा, पहले बढ़ेगा फिर घटेगा। हम यदि बात करें, ये आपका मान लीजिए बायां पक्ष है, ये दायां पक्ष है, तो इधर अधातु है, है ना, है कि नहीं पी ब्लॉक में, और इधर धातु है, है ना, बीच में जो आपके धातु हैं डी ब्लॉक है। तो जब बाएं से दाएं चलते हैं, बाएं से दाएं, तो जो आपका धात्विक गुण घटेगा, क्यों? क्योंकि इधर अधातु है। तो ये प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। समझ गए ना? चलिए one S two, two S two, two P six, यानी दो, दो, चार, छह, दस, दो, बारह। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वाला तत्व होना चाहिए। एक धातु होगा, एक अधातु होगा, अक्रिय गैस, एक उपधातु होगा। देखो जरा, दो, दो, चार और चार, छह, दस, दो, बारह, यानी मैग्नीशियम। मैग्नीशियम क्या है बताना है आपको, एक धातु है, अधातु है, तो मैग्नीशियम जो है दूसरे समूह का तत्व है, तो प्यारे बच्चों एक आपका क्या है, धातु है। तो option number A is the correct answer, एक धातु है। क्या है? एक धातु है। इसके बाद आवर्त सारणी में दसवां तत्व किसके अनुरूप है? दसवां तत्व पहले आवर्त के, द्वितीय आवर्त के, चौथे आवर्त के, नवे आवर्त के। आवर्त बोल रहा है, किस आवर्त में है बताओ जरा। दसवां तत्व यानी नियान। जब हम अठारहवें समूह की बात करते हैं, जो आपका अठारहवां समूह होता है, उसके तत्व कौन कौन से? हे नारायण, अर्जुन, कर्ण से रंगभूमि में हार गए। तो प्यारे बच्चों हीलियम नियान, ये आपका कौन सा है? ये प्रथम आवर्त है, ये दूसरा आवर्त। तो द्वितीय आवर्त में है नियान, क्योंकि नियान का परमाणु क्रमांक दस होता है, हीलियम का दो होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा, द्वितीय आवर्त में, है ना। एल्यूमिनियम विकर्ण संबंध रखता है, किससे रखता है बताओ? एल्यूमिनियम विकर्ण संबंध किससे रखता है? तो एल्यूमिनियम विकर्ण संबंध रखता है बेरिलियम से। किससे? बेरिलियम से। परमाणु क्रमांक उनतीस वाला तत्व होगा, बताओ परमाणु क्रमांक उनतीस, एस ब्लॉक का, पी ब्लॉक का, डी ब्लॉक का, एफ ब्लॉक का, चार ऑप्शन में आप सोचो। यहां पर मैं यदि उनतीस की बात करूं, उनतीस मतलब कॉपर है ना, ठीक है, और कॉपर किसमें प्यारे बच्चों? डी ब्लॉक में है। उनतीस, इकतीस, जैसे इक्कीस से लेकर के आप तीस तक में कहीं भी डी ब्लॉक, फिर आपका यहां पर पी ब्लॉक लग जाता है। तो ये आपका परमाणु क्रमांक उनतीस वाला क्या हो जाएगा? D block, option number C. दुर्लभ मृदा तत्वों की संख्या कितनी है? आठ है, बत्तीस है, चौदह है, दस है, बताओ। अब इसमें थोड़ा शॉर्टकट में बता दूं कि दुर्लभ मृदा तत्व किसे कहेंगे? लेंथेनाइड के तत्वों को दुर्लभ मृदा तत्व कहते हैं। लेंथेनम समूह के जितने भी तत्व, कितने तत्व हैं लेंथेनम समूह के? चौदह तत्व हैं। सबसे हल्की धातु कौन सी है? लिथियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम, सोडियम। चार में से जिसका आकार छोटा होगा उस वही हल्का होगा। तो कौन है भैया आकार में छोटा? तो लिथियम आकार में छोटा है, इसलिए वही हल्का होगा। यहां पर देखा जाए तो सबसे सामान्य लेंथेनाइड कौन सा है? लेंथेनम है, सीरियम है, समेरियम, प्लूटोनियम है। सबसे सामान्य बताओ जरा, ऐसे क्वेश्चन नहीं बनता है, मैं गारंटेड कहता हूं कि अब 18 में 10 क्वेश्चन कर पाए होंगे। जो अच्छा बच्चा पढ़ता होगा, और जो नहीं पढ़ता, जो टाइम पास कर रहा हो वो तो दो चार भी कर ले, बहुत है। तुक्का लगा दो सीरियम, सही बात है, तुक्का लगाएंगे तो भी सही है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व लैंथेनाइड का है? कैडमियम, कैलिफोर्नियम, सीजियम, सीरियम, बताओ। तो ये तत्व यदि आपसे याद होगा तो आसानी से बताओगे सीरियम, क्योंकि पहले ही देख चुके हो। तो ये अठारह तत्व हैं, और सॉरी अठारह क्वेश्चन है आज के, और उम्मीद करता हूं आज इतने क्वेश्चन आप आसानी से कर लेंगे। आपके राय अच्छे रहे, आपके कमेंट अच्छे रहे, आपके रिस्पॉन्स अच्छे रहे, आपके लाइक्स अच्छे रहे, तो अगला भी वीडियो आपके लिए जानदार शानदार मिलता रहेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ बच्चे लोग। जय हिंद, वंदे मातरम। और आप भी कमेंट बॉक्स में जय हिंद वंदे मातरम लिखना ना भूलें।